ओम साइराम सभी को साधर प्रणाम सभी के मंगल की कामना करते हुए आज मैं आपके लिए पढ़ने जा रही हूँ अध्याय 43-44 श्री साई सचरेत्र महा समाधी की और इस इन 43-44 श्री अध्यायों में बाबा के निर्वान का वर्णन किया गया है इसलिए यहां सयूक्त रूप में लिखे जा रहे हैं पूर्वत अयारी समाधी मंदिर हिंदूओं में यह प्रथा प्रचली थे कि जब किसी मनुष्य का अंतकाल निकट आ जाता है तो उसे धार्मिक ग्रंथ आधी पढ़कर सुनाए जाते हैं इसका मुख्यकारण केवल यही है कि जिससे उसका मन सांसारिक जंजडों से मुक्त होकर अध्यात्मिक विश्यों में लग जाये और वह प्राणी कर्म वश अगले जन्म में जिस योनी को धार्ण करे उसमें उसे सद्गती प्राप्त हो सर्वसाधारण को ये विदी थी है कि जब राजा परिक्षित को एक ब्रहमर्शी पुत्र ने श्राप दिया और एक सप्ता के पश्चा थी उनका अंतकाल निकट आया तो महात्मा शुकदेव ने उन्हें उस सप्ता में श्रीमद भागवत पुरान का पाठ सुनाया जिससे उनको मुक्ष की प्राप्ति हुई यह प्रथा अभी भी अपनाई जाती है महानिर्वान के समय गीता भागवत और अन्यक ग्रंतों का पाठ किया जाता है बाबा तो स्वयम अवतार थे इस ते उन्हें बाहिय साद्भों की आवश्चकता नहीं थी परन्तु केवल दुसरो के समक्ष उधारन प्रस्तुत करने के हेतु ही उन्होंने इस प्रथा की उपेक्षा नहीं की जब उन्हें विदित हो गया कि मैं अब शिग्र इस नश्वर देह का त्याग करूंगा तब उन्होंने श्री वजजे को राम विजय प्रकरन सुनाने की आज्या दी श्री वजजे ने एक सप्ताहा प्रति दिन पाट सुनाया तत्पश्चाद बाबा ने उन्हें आठो प्रहर पाट करने की आज्या दी श्री वजजे ने उस अध्याई की दूतिया वृत्ती तीन दिन में पूर्ण कर दी और इस प्रकार गयारा दिन बीद गए फिर तीन द प्रतिक्षा करने लगे दो तीन दिन पूर्वही प्राटरकाल से बाबा ने भिक्षातन करना सकित कर दिया और वे मस्जीत में ही बैठे रहे वे अपने अंतिन प्रतिक्षण के लिए पुर्ण सचेत थे इसे वे अपने भकतों को धहर्यतों बंधाते रहते पर उन्होंने किसी से भी अपने महा निर्वान का निश्चित समय प्रगट न किया इन दिनों काका सहेब दिक्षित और श्रीमान बोटी बाबा के साथ मस्जिद में नित्ती ही भोजन करते थे महा निर्वान के दिन अर्थात 15 अक्टोबर को आर्थी समाप्त होने के पश्चात बाबा ने उन लोगों को भी अपने निवास स्थान पर ही भोजन करके लोटनी को कहा फिर लक्षमी बाइन शेंदे, भागोजी शिंदे, बयाजी, लक्षमन बाला शिंपी और नाना सहीब निमोन कर वही रह गए शामा नीचे मस्जिद की सीडियों पर बैठे थे लक्षमी बाइन शिंदे को नौ रुपे देने के पश्चाद बाबा ने कहा कि मुझे मस्जिद में अब अच्छा नहीं लगता है इससे मुझे बूटी के पथरवाडे में ले चलो, जहां मैं सुक पुर्वक्र हूंगा यही अंतिम शब्दों के श्री मुख से निकले इसी समय बाबा वयाजी की श्रीर की ओर जुक गए और अंतिम श्वास छोड़ दी भागो जी ने देखा कि बाबा की श्वास रुख गई है तब उन्होंने नाना साहिब निमोन कर को पुकार कर यह बात कही नाना साहिब ने कुछ जल लाकर बाबा के श्री मुख में डाला जो बाहर लुड़क आया तब ही उन्होंने जोर से आवाज लगई अरे देवा तब बाबा ऐसे दिखाई पड़े जैसे उन्होंने धीरे से नेत्र खोल कर धीमे स्वर में ओह कहा हो परन्तों बसपष्ट विदित हो गया कि उन्होंने सचमोची पंचबूत शदीर त्याग दिया है बाबा समाधिस्त हो गय यह रुदय विदारक दूसमवाद दावानल की भाती तुरंत ही चारो और फैल गया शिरडी की सब नर और नारी और बालगण मस्जित के और दोड़े चारो और हाहाकार बच गया सभी के रुदय पर वज्रपात हुआ उनके रुदय विचलित होने लगे कोई जो जो से चिला कर रुदन करने लगा कोई सडकों पर लोटने लगा और बहुत से बेसुध होकर वहीं गिर पड़े प्रत्यक की आँखों से जर जर आसु गिर रहे थे प्रलाय काल के वाता वरण में तांडव उद्रुत्य का जैसा दृष्य उपस्तित हो जाता है वही गती श्रडी के नर नारियों के रुदन से उपस्तित हो गई उनकी इस महान दुख में कौन आकर उन्हें धहरिय बंधा था जब कि उन्होंने साक्षात सगुण पर ब्रह्म का सानिध्य खो दिया था इस दुख का वरणन भला कर ही कौन सकता है अब कुछ भक्तों को श्री साही बाबा के वचन यहाद आने लगे किसी ने कहा कि महाराज ने अपने भक्तों से कहा था कि भविश्य में वे आट फर्ष्य के बालक के रुप में पुनहा प्रगट होंगे कृष्य आवतार में भी चक्रपाणी भगवान विश्णू ने ऐसी ही लिला की थी श्री कृष्य माता देवकी के सामने आट फर्ष्य के आयूवालेक वालक के रुप में प्रगट हुए जिनका दिव्य तेजो में स्वरूप था और जिनके चारों हाथों में आयूध, शंख, चक्र, गदा और पद्न सुशोभित थे अपने उस आवतार में भगवान श्री कृष्ण ने भूहार हलका किया था साई बाबा का यह आवतार अपने भगतों के उत्थान के लिए हुआ था, संतों की कार्य प्रणाली अगम में होती है साई बाबा का अपने भगतों के साथ यह संपर्क केवल एक प्रिडी का नहीं, बलकि पिछले कई जन्मों का संपर्क है ऐसा प्रतीत होता है कि इस प्रकार का प्रे में संबन्ध विक्सित करके महाराज श्री साही बाबा दोरे पर चले गए और भक्तों को दुरण विश्वास है कि विश्री ग्रही पुना वापस आ जाएंगे अब समस्या उत्पन हुई कि बाबा के शरीर की अंतीम क्रिया किस प्रकार की जाए कुछ यवन लोग कहने लगे कि उनके शरीर को कब्रस्तान में दफन कर उसके उपर एक मगबरा बना देना चाहिए खुशाल चंद और अमिर शक्कर की भी यही दहरना थी परन्तु ग्राम में अधिकाली श्री राम चंद्रपाटिल ने द्रोड और निश्चयात्मक स्वर में कहा कि तुम्हाना निर्णय मुझे मान्य नहीं है शरीर को वाड़े के अतिरिक तनियत रख कहीं भी नहीं रखा जाएगा इस प्रकार लोगों में मतभेद उत्पन हो गया और वह वाद विवाद 36 घंटों तक चलता रहा बुद्वार के दिन प्रातरकाल बाबा ने लक्षमन मामा जोशी को स्वपन दिया और उन्हें अपने हाथ से किचते हुए कहा कि शिगरो उठो बाबो साहिब समस्टा है कि मैं मृत हूँ इसलिए वह तो आएगा नहीं तुम पूजन और काकड़ार्ती करो लक्षमन मामा ग्राम के जोती श्री श्याम के मामा तथा एक कर्मट ब्राह्मन थे वे नित्य प्रातकाल बाबा का पूजन किया करते तत पश्चाती ग्राम देवियों और देउत्नाओं का उनकी बाबा पद्रण निश्ठाती स्तेस रिष्टांत के पश्चाते पूजन की समस्त सामगरी लेकर वहाँ आये और जो ही उन्होंने बाबा के मुख का आवरण हटाया तो उस निर्जीव अलो की एक महान प्रदिप्त प्रतिभा के दर्शन करके वे स्तब्द रह गये मानू हिमान्शुने उन्हें अपने पाश में आबद्ध करके जडवत बना दिया हो स्वपन की स्मृति ने उन्हें अपना कर्तव्य करने को प्रेदित कर दिया फिर उन्होंने मोलवियों के विरोध की कुछ भी जिंताना कर्विधिवत भूजन और काकड़ाती की दोपर बापु साहिब जोग भी अन्य भक्तों के साथ आए और सदेव की भाती मध्यान आरती की बाबा के अंतिम श्री वचनों को आधर पुर्वक स्विकार करके लोगों ने उनके शदीर को बुटी वाड़े में ही रखने का निश्रे किया और वहां का मध्यभाग खोदना आरंब कर दिया मंगलवार की संथ्या को रहाता से सब इंस्पेक्टर और भिनबिन स्थानों से अनेक लोग आकर वहाए कत्रुए सब लोगों ने उस प्रस्ताव को स्विकार कर लिया दुसरी दिन प्रातरकाल बंबई से अमीर भाई और कोपरगाव से मामले दार भी भहाँ आ पहुचे उन्होंने देखा कि लोग अभी भी एकमत नहीं है तब उन्होंने मद्दान करवाया और पाया कि अधिकांश लोगों का भूमत वाड़े के पक्ष में ही है फिर भी वे इस विशे में कलेक्टर की स्विकृती अती आवश्यक समझते थे तब काका सा एक स्वयम अहमद नगर जाने को उद्यत हो गए परन्तु बाबा की प्रेणा से वी पक्षियों ने वी प्रस्ताव स्वेर हर्ष स्विकार कर लिया और उन सबने मिलकर अपना मत भी वाड़े के ही पक्ष में दिया अता बुद्भार की संध्या को बाबा का पवित्र शदीर बड़ी धूमदाव और समारों के साथ वाड़े में लाया गया और विधी पुर्वक उस स्थान पर समाधी बना दी गई जहां मुर्ली धर की मुर्ती स्थापित होने को थी सच तो यह है कि बाबा मुर्ली धर बन कए और वाड़ा समाधी मंदिर एवं भक्तों का एक पवित्रस देव स्थान जहां अनेको भक्त आया जाया करते और अभी भी योट्य परती वहां आकर सुक और शान्ती प्राप्त करते हैं बालासाहिब भाटे और बाबा के अनन्य भक्त श्रीवत ने बाबा की विधीवात अंतिम क्रिया की जैसा प्रोफेसर नार्के को देखने में आया था यह बात विशेश ध्यान देने योग्य है कि बाबा का शरीर 36 गंटी के उपरान तभी जड़ नहीं हुआ और उनकी शरीर का प्रत्यक अव्याव लचिरा बना रहा जिससे उनकी शरीर पर उसे कफनी बिना चिरे हुए इस ल भरूप था मस्जिद में एक पुरानी इच थी जिस पर बाबा अपना हाथ टेक कर रखते थे रात्री के समय बाबा उस पर सिर रखकर शयन किया करते थे यह अनेक वर्षों तक चला एक दिन बाबा की अनुपस्तिती में एक बालक ने मस्जिद में जाडू लगाते समय वह इच अपने हाथ में उठाई दुर भाग्यवश वह इच उसके हाथ से गिर पड़ी और उसके दो टुकडे हो गए जब बाबा को इस बात की सुचना मिली तो उन्हें उसका बड़ा दुख हुआ और वह कहने लगे कि यह इच नहीं फूती है मेरा भाग्यवश फूत कर चि पूर दिया कुछ लोग यहां शंका कर सकते हैं कि बाबा को इच जैसी एक तुच्छ वस्तु के लिए इतना शोक क्यों करना चाहिए इसका उत्तर है मार पंतिस प्रकार देते हैं कि संत जगत की उध्धार तथा दीन और अनाश्रितों के कल्यान आर्थ ही अवतिरन होते है जब वे नर देह धारन करते हैं और जन संपर्क में आते हैं तो वे इसी प्रकार आच्छरन क्या करते हैं अर्था भाईय रूप से वे अन्य लोगों के समान ही हसते खेलते और रोते हैं परन्तों अंतरिक रूप से वे अपने आवतार कारी और उसके धेय के लिए सदेव जग रहते हैं 72 गंटे की समाधी इसके 32 वर्ष पूर्व भी बाबा ने अपनी जिवन रिखा पार करने का एक प्रयास किया था 1886 में मारगशेश पूर्व निमा के दिन बाबा को दमा से अधिक पिड़ा हुई और इस व्याधी से छुटकारा पाने के लिए उन्होंने अपने प्राण ब्रह्मांड में चड़ा कर समाधी लगाने का विचार किया अते हैं उन्होंने भगत मालसापती से कहा कि तुम मेरे शरीर की तीन दिन तक रिक्षा करना और यदि में वापस लौट आया तो ठीक है नहीं तो उस इस्थान पर मेरी समाधी बना देना और दो धजाएं चिन्न स्वरूप फहरा देना ऐसा कहकर बाबा रात में लगभग दस बज़े प्रत्वी पर लेड़ गए उनका श्वासोच चवास बंध हो गया और ऐसा दिखाई देने लगा कि जैसे उनकी शरीर में प्राण ही नहों सभी लोग जिनमें ग्रामवासी भी थे वहाँ एकत्रित हुए और शरीर परिक्षन के पश्चात शरीर को उनकी द्वारा बताये हुए स्थान पर समाधिस्थ कर देने का निश्चे करने लगे परन्तु भगत महलसापती ने उन्हें ऐसा करने से रोका और उनकी शरीर को अपनी गोद में रखकर वे तीन दिन तक उसकी रक्षा करते रहे तीन दिन व्यतित होने पर रात को लगभग तीन बजे प्राण लोटने की चिन्न दिखलाई पड़ने लगे श्वासोच्चवास पुनह चालू हो गया और उनके अंग प्रत्यंग हिलने डूलने लगे उन्होंने नेत्र खोल दिये और करवट लेते हुए पुनह चेतना में आ गए इस प्रसंग तथा अन्य प्रसंगों पर दृष्टी पात कर अब हम यहाँ पाटकों पर छोड़ते हैं कि वेही इसका अनिश्चे करें कि क्या बावा अन्य लोगों की भाती ही साड़े दीन हाथ लंबे एक देहधारी मालव थे जिस देहक को उन्होंने कुछ वर्षों तक धारन करने के पश्चा छोड़ दिया या वे स्वयम आत्मजोती स्वरूप थे पंचमहा भूतों से शरीर निर्मित होने के कारण उसका नाश और अन्त तो सुनिश्चित ही है परंतु जो सदवस्तु अन्त करण में है वही अथात में सत्य है उसका न रूप है न अन्त है और न नाश यही शुद्ध चैतन्य घन या ब्रह्म इंद्रियों और मन परशास और नियंत्रन रखने वाला जो तत्व है वही साई है जो संसार के समस्त प्राणियों में विद्यमान है और जो सर्वव्यापी है अपना अवतार कार्य करने के लिए ही उन्होंने देह धारन किया था और वह कालिय पूर्ण होने पर उन्होंने उसे त्याग कर पुन अपना शाश्वत और अनन्त स्वरूप धारन कर लिया श्री दत्तात्रिय के पुर्णा उतार गांगा पुर्कि श्री नर्सिंग सरस्वती की समान श्रिसाई भी सदेव वर्तमान है उनका निर्वान तो एक आपचारिक बात है वे जड़ और चेतन सभी पदार्थों में व्यापत है तता सर्व भूतों के अंताकरण के संचालक और नियंतरन करता है इसका अभी भी अनुभाव किया जा सकता है और अनेकों के अनुभाव में आभी चुका है जो अनन्य भाव से उनकी शर्णागत हो चुके हैं और जो पुर्णा अंताकरण से उनकी उपासक है यह जब भी ब बाबा के एक प्रसिद्ध भक्त कलागा श्री शामराव जैकर ने बनाया था एक कलपना शील और भक्त दर्शक को यह चित्र अभी भी बाबा के साक्षा दर्शन की समान ही संतोश और सुख पहुचाता है बाबा अब देह में स्तित नहीं है परंतु वे सर्व भूतों में व् परंतु वेत्र स्वयं भगवान श्री हरी है जो समय बहुत हैता ह sessions में पर भूतल पर और तिर नहीं होते हैं पो बापु साहिब जोग का सन्यास में के संयास के चर्चाकर हेमारभपंद संक्राथ ऋह रच्छा वे सब पतनिक श्रड़ी में आकर रहने लगे उनके कोई संतान न थी पती और पतनी दोनों की ही साई चरणों में अटल श्रद्धा थी वे दोनों उनकी पूजा वा सेवा करने में ही अपने दिन व्यतित किया करते थे मेगा की मृत्यू के पश्चाद बापु साहिब जोग में बाबा की महा समाथी परियंत मस्जिद और चावडी में आरती की उनको साथे वाडा में श्री ज्यानेश्वर और श्री एकनाती भागवत का वाचन तथा उसका भावार्थ श्रोताओं को समझाने का कार्य भी दिया गया था इस प्रकार अनेक वर्षों तक सेवा करने क पश्चाद उन्होंने एक बार बाबा से प्रातना की कि है मेरे जीवन के एक मात्रा आधार आपके पूझनिय चर्णों का दर्शन कर समस्त प्राणियों को परम शांती का अनुभव होता है मैं इन श्री चर्णों की अनेक वर्षों से निरंतर सेवा कर रहा हूं परन्तु क क्या कारण है कि आपके चर्णों की छाया कि सन निकट होते हुए भी मैं उनकी शीतलता से वंचित हूँ मेरे इस जीवन में कौन सा सुख है यदि मेरा बन चंचल बन शांत और स्थिर बनकर आपके श्री चर्णों में लीन नहीं हूँ क्या इतने वर्षों का मेरा संत समागम व्यर्थी जाएगा मेरे जीवन में वशुब घड़ी कब आएगी जब आपकी कुरुपा दृष्टी मच पर होगी भक्त की प्राथना सुनकर बाबा को दया अगई उन्होंने उत्तर दिया थोड़े ही दिनों में अब तुमारे ही भस्म हो जाएंगे मैं तुम्हें उस दिन ही भागे शाली संचूंगा जिस दिन तुम एंद्रिक विश्यों को तुछ जानकर समस्त्र पदार्थों से विरक्त होकर पूर्ण अनन्य भाव से इश्वर भक्ति कर सन्यास धारन कर लोगे कुछ समय पश्चात बाबा के अन्य कोई जिम्मेदारी शेष्ट न रही वे अप स्वतंत्र हो गए और उन्होंने अपनी मृत्यों के पूर्वसन्यास ध्यारन कर अपने जीवन का लक्ष प्राप्त कर लिया बाबा के अमृत दुल्य वचन दयानिधी कृपालू उश्रिसाई समर्थ ने मस्जिद में अनेग बार निम्नलिकृत अमृत वचन कहें थे जो मुझे अत्यदिक प्रेम करता है वह सदेव मेरा दर्शन पाता है उसके लिए मेरे विना सारा संसार ही सुना है वह केवल मेरा ही लिलागान करता है वह सतत मेरा ही ध्यान करता है और सदेव मेरा ही नाम जबता है जो पूर्ण रुप से मेरी शरन में आ जाता है और सदा मेरा ही समर्ण करता है अपने उपर उसका यरुण मैं उसे मुक्ती प्रदान करके चुका दूँगा जो मेरा ही चिंतन करता है और मेरा प्रेम ही जिसकी भूख प्यास है और जो पहले मुझे अर्पित के विना कुछ भी नहीं खाता मैं उसके अधीन हूँ जो इस प्रका मेरी शरण में आता है वो मुझे से मिलकर उसी तरह एकाकार हो जाता है जिस तरह नदियां समुद्र से मिलकर तदाकार हो जाती है अतएव महत्ता और हैंकार का सरवता परित्याग करके तुम्हें मेरे प्रती जो तुमारे रिदय में आसीन है पूर्ण रूप स समर्पित हो जाना चाहिए यह मैं कौन है श्रिसाई बाबा ने अनेक बार समझाया कि यह मैं कौन है इस मैं को ढूंडने के लिए अधिक दूर जाने के आवश्यक्ता नहीं है तुम्हारे नाम और आकार से परे मैं तुम्हारे अंतकरण और समस्त प्राणियों में चैतन्य घ प्रापक्त का अनुभव शिग्र हो जाएगा और मेरे साथ अभिन्नता प्राप्त हो जाएगी अतों हेमार पंथ पाठकों को नमन कर उनसे प्रेम और आधर पुर्वक्विनम्र प्रात्ना करते हैं कि उन्हें समस्त देवताओं संतों और भक्तों का आधर करना चाहिए बा आधर समस्त प्राणियों में विद्यमान हैं और उनकी हर प्रकार से रक्षा करते हैं समस्त जीवों से प्रेम करो यही उनकी आंतरी किच्छा है इस प्रकार का विशुद्ध अंबृत में स्त्रोत उनके श्री मुक से सदेव जहरता रहता था अतर जो प्रेम पुर्वक बा नमस्तू शुभाम भवतू